तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 5th semester के हिस्ट्री यानी कि प्राचीन इतिहास के most important question and answer के बारे में। जो भी हमारे BA 5th semester के छात्र हैं जिनको हिस्ट्री का सेकेंड पेपर की परीक्षा देनी है, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप चाहे भारत की किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों, चाहे आप काशी के हों, चाहे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के हों, या फिर आप बलिया के हों, या फिर झांसी किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों, आपको वीडियो को पूरा जरूर देखना चाहिए ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिल सके। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपका जो वर्ष है वो तृतीय वर्ष है, सेमेस्टर आपका पंचम है, सब्जेक्ट आपका प्राचीन इतिहास है, ठीक है, यानी हिस्ट्री है, एंशिएंट हिस्ट्री, और प्रश्न पत्र का नाम है द्वितीय प्रश्न पत्र, यानी कि सेकेंड पेपर से जुड़े क्वेश्चन होंगे। भारत में पुरातत्व, अभिलेख, पुरा लिपि एवं मुद्रा शास्त्र, इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे, तो ध्यान से आप लोग तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, ये मतलब कि जो प्रश्न पत्र इसको ध्यान में रखेंगे और बाकी क्वेश्चन आंसर तो हम आपको बता रहे हैं। ठीक है, आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि भैया हिंदू देवताओं पर टिप्पणी लिखिए। ठीक है, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, परीक्षा में आने की पूरी संभावना है, तो चलिए थोड़ा परिचय ले लेते हैं इसके बारे में। ठीक है, ध्यान से सुनेंगे। लिखा है कि वी, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, वी जयगो, विजयगो भी कुपोषाण वंश में सैतत्व की महानता को बताती है। ठीक है, इनकी भारतीय नक्षत्र देवी विशाखा के समतुल्य माना जाता है। ठीक है, ध्यान सुन लीजिए, नक्षत्र देवी विशाखा, ठीक है, उन्हीं के समान माना जाता है। विशाखा महाराज दक्ष की पुत्री थी। भगवान कार्तिकेय के जन्म का नक्षत्र भी विशाखा है। देवी विजागो का अंकन मुख्यतः, ठीक है, विहिष्क के शासनकाल में स्कंदों कुमारों के साथ हुआ है। ठीक है, उसके बाद स्कंदों तथा कुमारों है, ठीक है, ओ एस ओ है, इनके बारे में आप पढ़ लीजिएगा। एकदम गारंटी वाला क्वेश्चन है, लेकिन उम्मीद है कि फंस सकता है। ठीक है, तो आप परिचय पढ़ लेंगे, बेसिक से आएगा तो ज़्यादातर अति लघु उत्तर में आता है बस, ताकि आप पाँच वो पचास शब्दों में और सौ शब्दों के बीच में उत्तर लिखेंगे तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि गारंटी वाला है, जो कि फंसेगा ही फंसेगा, इसको मैं पहले ही बता दूं। ठीक है, तो इसका उत्तर लिखेंगे पुरातत्व के इतिहास पर टिप्पणी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, तो लिखेंगे कि प्रत्येक समाज में अप-, अपने अतीत से जुड़ा होता है, मतलब कि हर समाज जो होता है वो अपने अतीत से जुड़ा होता है कहीं ना कहीं। ठीक है, पुरातत्व की उत्पत्ति का पता सुंदर पुरानी चीज़ों और खजानों की खोज के आकर्षण से लगाया जाता है, मतलब कि जो पुरानी चीज़ें हैं या फिर जो पुरातत्व की शुरुआत है या फिर उत्पत्ति है, ये मतलब कि जो चीज़ें खुद जो आप लोग बोलते नहीं कि रिसर्च रिसर्च होता है तो उसमें मिलती है, खुदाई होती है तो उसमें जैसे तेल मिलता है, कोयला मिलता है और पुरानी वस्तुएं मिलती हैं। ठीक है, तो उसी प्रकार बताया जा रहा है कि पुरातत्व के उत्पत्ति का जो पता है वो सुंदर पुरानी चीज़ों और खजानों की खोज के आकर्षण से लगाया जाता है। 1817 में डेनिश विद्वान सीजे थॉमसन ने पुरातत्व के प्रारंभिक चरण को पाषाण युग, ठीक है, कांस्य युग तथा लौह युग में बांटा है। किसने बांटा है? डेनिश विद्वान ने, जिनका नाम है सी, ठीक है, सीजे थॉमसन।
ओके, उस समय के पुरातत्व में ग्रंथ आधारित पुरातत्व और प्रागैतिहासिक पुरातत्व शामिल थे, ठीक है। तो मतलब कि उसमें ग्रंथ भी थे, ठीक है, पुरातत्व पहले के, ठीक है, और उसके साथ साथ प्रागैतिहासिक यानी पुराने काल के, ठीक है, पुरातत्व भी उसमें इंक्लूडेड यानी शामिल थे, जो ग्रंथों पर आधारित थे। वो कहीं ना कहीं जैसे कि आ, कोई ना कोई, जैसे हिंदी में बहुत सारे ग्रंथ हैं, ठीक है, संस्कृत में बहुत सारे ग्रंथ हैं, उसी तरह ये भी, ठीक है, कहीं ना कहीं किसी ग्रंथों पर आधारित नहीं थे, मतलब किसी चीज़ पे इनका आधार नहीं था, ये खुद अपना अलग अपना एक तरीके से कर सकते हैं कि अपनी जो बिल्डिंग है वो खुद ही बनाते थे, अपनी नींव है वो खुद ही डालते थे, ठीक है। तो यही मतलब ये हुआ कि ये किसी चीज़ पे कॉपी वाला काम नहीं था, ना किसी पे आधारित, ना किसी पे डिपेंड थे, ठीक है। तो इस प्रकार की सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे। आज या कई विषयों जैसे पर्यावरण पुरातत्व, जैव पुरातत्व, भू पुरातत्व आदि में बट गया है, ठीक है। जैसे जैसे ज़माना बदलता है, जैसे जैसे सिस्टम बदलता है, उसी हिसाब से, ठीक है, अलग अलग चीज़ों में परिवर्तित हो जा हो जाता है। जैसे कि अब पर्यावरण पुरातत्व हो गया, जैव पुरातत्व हो गया, भू पुरातत्व हो गया, आज चीज़ों में बट गया है ताकि लोग इनको समझ सकें और जान सकें, ठीक है। और यहाँ पर अगला पॉइंट है कि भारत में पुरातत्व की जो शुरुआत ऐसी हुई है, ध्यान से सुनेंगे, भारत में भी पुरातत्व की शुरुआत ऐसे ही हुई है, ठीक है। मतलब कि जो अपना देश है इसमें भी पुरातत्व की शुरुआत जैसे ऊपर बताया गया वैसे ही हुई है। यह प्राचीन वस्तुओं को इकट्ठा करने की कला के बाद औपनिवेशिक कला के दौरान हुए साहसिक खोज के साथ शुरू हुआ। इसमें, ठीक है, उत्खनन और प्रासंगिक विश्लेषण के कठोर तरीकों के बिना स्थलों और अवशेषों का अध्ययन किया गया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आपको उत्तर जो तैयार कर लेना है। इसका मतलब यहाँ पर यही दिया गया है, इसका मतलब, ठीक है, यहाँ पर जैसे कि बोलते नहीं कि खुदाई हुई, हमारे घर, हमारा घर बन रहा था, कच्चा हमारा घर था, तो हमने सोचा कि भैया पक्का बनवा लिया जाए। तो हमारे घर में जब पूरी साफ सफाई हुई, खुदाई हुई, भाई नींव डाली जाए, तो उसमें हमें खजाना मिल गया, ठीक है। ज़मीन के नीचे एक बोलते नहीं कि एक बक्सा मिल गया है, फिर एक कह सकते हैं कि जिसको गाँव की भाषा में डुकिया बोलते हैं, वो मिल गया, उसमें सोना ही सोना था। तो क्या है एक तरीके से ये क्या है, ये सब पुराने जो मतलब कि जो 100-200 साल पहले जो, ठीक है, लोग थे, वो कहीं ना कहीं वो छूट गया या फिर उन्होंने अब छिपा कर कहीं पर रखा था, तो वो धीरे धीरे वो धंसता चला गया, ज़मीन में नीचे चला गया। बाद में जब वो हमें रिसर्च करने पे, ढूँढने पे या फिर अचानक से मिला, तो उसको हम लोग यही तो बोलते हैं कि भैया हमें क्या मिल गया, हमें तो खजाना मिल गया और हमें तो जो पुरानी चीज़ थी वो मिल गई, ठीक है। एक तो इस प्रकार सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे, महत्वपूर्ण परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है। अगला है कि यूनानी देवताओं पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। ऊपर हमने बताया आपको क्वेश्चन कौन सा था, ऊपर क्वेश्चन था कि हिंदू देवताओं के बारे में टिप्पणी लिखिए। अब यहाँ पर है यूनानी देवताओं पर टिप्पणी लिखिए। तो मैं आपको बता दूँ इनमें से दोनों में से एक क्वेश्चन पक्का फंस जाएगा। दोनों क्वेश्चन मैं इसलिए इंक्लूड कर दिया हूँ, देखिए गारंटी नहीं कि ये वाला आ जाए कि वो वाला आ जाए। तो मैंने सोचा कि भैया दोनों क्वेश्चन इंक्लूड कर दिया जाए, दोनों को उत्तर भी इंक्लूड कर दिया जाए, दोनों तैयार कर लेंगे छात्र तो उनको कोई ना कोई क्वेश्चन फंस जाएगा तो उनको हेल्प ही जाएगी। पता चले हम आपको यूनानी बता दें, यूनानी ना आ जाए, हिंदू वाला आ जाए, हिंदू वाला बता दे तो यूनानी वाला आ जाए। तो मैंने सोचा दोनों इंक्लूड कर दिया, ऊपर वाला ये दोनों उत्तर पढ़ लेंगे, ठीक है आप सभी।
ओके, अगला प्रश्न है कि ताम्र प्रसार, ठीक है, ताम्र पाषाण युग की अन्य महत्वपूर्ण वस्तुएँ कौन, ठीक, कौन सी हैं, स्पष्ट कीजिए। ताम्र पाषाण का मतलब आप लोग समझ रहे हैं तांबे की चीजें, ठीक है, ताम्र, ताम्र पाषाण का मतलब तांबे की चीजें, ठीक है। तो खुदाई के दौरान जैसे कि मान लीजिए कोई ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पर राजा महाराजा या फिर अंग्रेज लोग का, ठीक है, या फिर कह सकते हैं पुरान काल के जो राजा होता हुआ करते थे, ठीक है, उनका किला था, वो वहाँ पर रहते थे, तो वहाँ पर अगर आप खुदाई करेंगे तो पुरानी चीज़ आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे। कहीं हो सकता है सोना मिल जाए, खजाना मिल जाए, हीरा मिल जाए, ठीक है, तांबे के बर्तन मिल जाए, बहुत सारी सुंदर चीज़ें मिल जाएँ आपको, ठीक है। तो ये सब कहाँ पर आपको मिलेंगी, जहाँ पर आज के 200 साल 300 साल पहले के जो राजा महाराजा, ठीक है, हुआ करते थे और साथ में जो अंग्रेज हुआ करते थे, हमारे पूर्वज हुआ करते थे, ठीक है, तो उनके क्या होता था कि लड़ाई हुआ कर होती थी और लड़ाई के दौरान बहुत सारी चीज़ें वो मतलब कि छिपाने के लिए मिट्टी में छिपा देते थे, मतलब कि ज़मीन खोद के उसमें छिपा देते थे, या फिर बिल्डिंग बनी है तो बिल्डिंग गिरा दिया जाता था युद्ध के दौरान, तो उसमें वो नीचे ही धंस जाता था। तो वो सब चीज़ें कब मिलती हैं, जब कहीं ना कहीं उस पर रिसर्च होता, खोज होता कि भैया यहाँ पर कुछ है था। जैसे कि आप एग्जाम्पल बहुत बड़ा है आप लोगों के समस्त, जैसे कि हमारा अयोध्या का राम मंदिर ही था, देख लीजिए आज से 500 साल पहले, आज से कितने साल पहले मुद्दा देखिए, 500 साल पहले वाला जो सपना है आज पूरा आप हो रहा है 22 जनवरी को। तो कितना बड़ा पहले पूरा मंदिर था, लेकिन जो अंग्रेज थे, जो पहले के जो लोग थे, ठीक है, मुस्लिम जो राजा थे, मुस्लिम का जो साम्राज्य था, उन लोगों ने हमारे राम मंदिर को पूरी तरह से हटा दिया था कि यहाँ पर कुछ नहीं, यहाँ पर सिर्फ मुस्लिम का जो ये मस्जिद पूरा बना दिया गया कि उन्हीं का है, ठीक है। लेकिन जब रिसर्च किया गया, हमारे पुराण हमारे ग्रंथ बोले कि भैया नहीं, यहाँ पर राम मंदिर, ये अयोध्या राम की जो मतलब कि नगरी है, ये इनका जन्म स्थान है, ठीक है, और ये पूरी तरह ग्रंथ में, पुराण में, वेद में, सब में, रामायण में हर जगह लिखा हुआ है, ठीक है। तब जाके उस पर सुप्रीम कोर्ट ने पुष्टि दी है, तब जाके आज राम मंदिर बन गया है और उसका उद्घाटन भी है 22 जनवरी को, आप सभी को मालूम भी है, ठीक है। तो इस तरह पुरानी चीज़ें मिली हैं, ओके। देखिए पहले आप कभी-कभी फ़ोटो देखेंगे, इस समय बहुत सारी रील्स आती है, तो उसमें हमारे राम भगवान एक छोटे से एक त्रिपाल मतलब कि छोटा सा कहते हैं झोपड़ी टाइप का बना, उसमें उनकी फ़ोटो मतलब थोड़ी बहुत रखी कम एरिया में, ठीक है। लेकिन आज आप देखेंगे ना तो एक भव्य मंदिर बन गया है, ठीक है। तो आप उसको देखिए तो उसको देखिए तो आपको ज़मीन आसमान का अंतर लगेगा, ठीक है, कि हमारे राम पहले कैसे होते थे। क्योंकि क्या हुआ था, वो लोग कब्जा करके ठीक है, पहले के जो लोग थे, ठीक है, साम्राज्य जिन लोगों का था, मुस्लिम लोगों का, ठीक है, जो हमारे देश को खोखला कर गए हैं, ठीक है, तो उन्होंने पूरी तरह अपना साम्राज्य विस्थापित किया था, ठीक है। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे। उसी तरह लिखा गया कि खुदाई के दौरान ताम्र, लोहे, कांच तथा हड्डियों की कई प्रकार की वस्तुएँ मिली हैं, जिनमें कुल्हाड़ियाँ, छेनी, मछली के का कांटे तथा बाण के फल मुख्य हैं, बर्छे के फल केवल लोहे के हैं खेती के उपकरणों में, ठीक है। जखेड़ा में लोहे की बनी हंसिया और कुदाली प्राप्त हुई हैं। हस्तिनापुर के अतिरिक्त अन्य सभी क्षेत्रों में लोहे की वस्तुएं मिली हैं। केवल अतरंजी खेड़ा से ही 135 वस्तुएं मिली हैं, जिनमें एक भट्टी फतह पर लोहे का बुरादा तथा एक चिमटा मिला है। जोधपुर में दो भट्टियां मिली, यानी कि अलग अलग जहाँ पर बहुत सारे राजा रहते थे, जहाँ पर उनका साम्राज्य था, ठीक है, अंग्रेज लोग थे, पहले के राजा जो थे, ठीक है, मुस्लिम लोग थे जिन जो किसी न किसी युद्ध में मारे गए, तो क्या होता था भैया, उनका पूरा का पूरा वो जो कब्जा कर लेते थे, पैसे रुपये उनके पास बहुत सारे हथियार, बहुत सारे लोहे की चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें उनके पास थी, ठीक है। तो वो क्या हुआ, कहीं ना कहीं छिपाने के लिए ज़मीन में उन्होंने गाड़ दिया था, या फिर कहीं ना कहीं जब उनका युद्ध हुआ तो उनका घर वर जो भी था उनके पास सब मतलब कि गिर गया, तो गिरने से वो सब चीज़ें नीचे धंस गई। तो बाद में जब रिसर्च होता है तो वो मिलती वो चीज़ें, ठीक है। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अब ज़्यादा समय नहीं तो हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहे हैं, उसके बाद आपको पीडीएफ दे देंगे हम ये, तो वही वही प्रश्न तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सिंधु घाटी में मिट्टी के बर्तन बनाने के किन वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे। ऐसा अनुमान होता है कि इस मिट्टी में चूना तथा अबरक, ठीक है, मिली बालू मिलाई जाती थी। चूने के टुकड़े तो कुछ बर्तनों में कुछ बर्तनों में से स्पष्ट रूप से प्राप्त हुए हैं, इसी कारण ऐसे धारणा होती है। अबरक मिट्टी में चमक रही है और बालू के कण भी मिट्टी में दिखाई देते हैं। अबरक तो सिंधु नदी के तट के बालू में प्रकृति रूप में पाया जाता है, जिसमें थोड़ी भी बालू मिट्टी में ठीक है, मारने के समय मिला देने से वह दिखाई देता है। इस प्रकार की बालू को मिलाने से दो लाभ होते हैं, एक बर्तन बनाते समय मिट्टी शीघ्र सूखती नहीं है तथा दूसरा इस मिट्टी के बर्तन को सुखाते समय या फिर सुखाते समय ये चटकते नहीं है, ठीक है। तो पहले के जो बर्तन थे उनको ऐसे ही सिंधु घाटी, ठीक है, सिंधु घाटी में मिट्टी के जो बर्तन जो बनाते बनाए जाते थे उनमें यही सब वस्तु थी, इन्हीं का प्रयोग किया जाता था, जो कि आपको मैंने बताया। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी साबित हो सकता है, ठीक है। आपको प्रश्न ऐसा देखने को मिल सकता है कि वसुधैव कटुम कुटुंबकम, ठीक है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न हो सकता है अति लघु उत्तरीय के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है अतिथो, ठीक है, अतिथि देवो भव, ठीक है, अतिथि देवो भव, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके अति लघु उत्तरीय में आ सकता है। तो इसका मतलब क्या है, इसके बारे में पूरा परिचय दिया गया, आप लोग पढ़ लीजिएगा, महत्वपूर्ण है तो मैंने सोचा इसको भी इंक्लूड कर दिया जाए। अतिथि, ठीक है, देवो भव, ये भी महत्वपूर्ण है। और अगला जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये भी महत्वपूर्ण है, सत्यमेव जयते, ये भी आपकी परीक्षा में अति लघु उत्तर में देखने को मिल सकता है, तो ध्यान दे लीजिएगा, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। फिर सत्य की विजय, ठीक है, केवल सत्य की विजय मतलब कि सत्य के विजय के लिए सत्यमेव जयते मतलब होता है। पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है, पढ़ लीजिएगा, समय है नहीं इसलिए हम ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अमरावती के स्तूपों पर टिप्पणी लिखे, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर सकते। ओके, तक्षशिला, देखिए ये अभी मैं आपको बता दूं, ये फर्स्ट पेपर में भी क्वेश्चन आया था, यही क्वेश्चन भाई हिस्ट्री के दो पेपर होते हैं फिफ्थ सेमेस्टर में, तो फर्स्ट पेपर में भी तक्षशिला जो विश्वविद्यालय उससे संबंधित क्वेश्चन आया था, और देख लीजिए तक्षशिला ये आपके सेकेंड पेपर में भी टॉपिक है, तो इससे भी जुड़ा क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है, तो इसके बारे में भी थोड़ा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ओके, ताम्र पाषाण युग की देवियाँ कौन सी थी, यानी कि जो ताम्र पाषाण युग था उसमें जो देवियाँ थी, देवता देवता लोग थे और देवियाँ थी, उनके बारे में आपको पढ़ना है, भी महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है। मोहनजोदड़ो जो कि गारंटी वाला क्वेश्चन हर बार फंसता है और इस बार आपकी परीक्षा में फंसेगा ही फंसेगा गारंटी के साथ। मोहनजोदड़ो एक ऐसा टॉपिक है, जब जब मैंने परीक्षा देखी, मतलब जब जब पेपर देखा तब तब ये क्वेश्चन आया ही आया है परीक्षा में और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप इग्नोर कर सकते हैं, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न भी इतना महत्वपूर्ण है, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं। हड़प्पा की सभ्यता बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन जो कि हमेशा आता है, कभी भी ऐसी परीक्षा नहीं हुई जिसमें ये छोटा हो क्वेश्चन। हड़प्पा कहाँ स्थित है इसके बारे में आपको पढ़ लेना है। तो हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित है। यह हड़प्पा सभ्यता का पहला पुरातात्विक स्थल है जिसकी खुदाई जो है 1920 में की गई थी, इसलिए इसके नाम पर सभ्यता, ठीक है, इसके नाम पर सभ्यता का नाम रखा गया। हड़प्पा के पुरातात्विक स्थल का आकार लगभग 150 हेक्टेयर है। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे। हड़प्पा जो है वो पंजाब प्रांत में स्थित है, इस बात को ध्यान रखेंगे, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में। इस बात बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और हार्ड लेवल का है, कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो ध्यान रखेंगे। ओके, रजत के सिक्के कभी कदार आता है, ठीक है, तो आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुमार गुप्त के स्वर्ण सिक्के, ये महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। पंचमार के सिक्के, ये भी आपके अतिलघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है। यूनानी के सिक्के की विशेषताएं, ये भी आपको अतिलघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। तो आपके पास समय तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। कुपोषणकालीन सिक्कों की विशेषताएं या कुपोषण सिक्कों के प्रतीक, इनमें से क्वेश्चन फंसेगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। उत्तर आपके समस्त है, क्वेश्चन भी है, ध्यान रखेंगे। आहात सिक्के कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अभिलेखों के प्रकार very very important top level का क्वेश्चन है, गारंटी वाला क्वेश्चन, कई बार परीक्षा में फंस चुका है और आपकी परीक्षा में उम्मीद है कि आएगा ही आएगा, ठीक है। मौर्यकालीन ब्राह्मी के बारे में ये कभी कदार क्वेश्चन आता है, आपके पास समय तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं। प्राचीन सिक्के ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार प्रश्न फंस चुका है परीक्षा में और इस बार भी पूरी उम्मीद है कि आएगा ही आएगा। कुमार गुप्त के स्वर्ण सिक्के, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उसका उत्तर भी लिखा, आप लोग तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद पुरातत्व, ये तो टॉप लेवल का ही गारंटी वाला क्वेश्चन, फंसेगा ही फंसेगा पुरातत्व से जुड़ा। पुरातत्व संबंधी विभाजन ये भी आ सकता है, लेकिन पुरातत्व से जुड़ा क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा। पुरातत्व के बारे में आपको अच्छे से कम से कम तैयार कर लेना, क्योंकि दो प्रश्न आपको पुरातत्व से जुड़े देखने को मिलेंगे। पुरातत्व से जुड़े अगर आप प्रश्न का उत्तर तैयार कर लेंगे अच्छे से डिटेल में तो आपके दस से बारह नंबर पक्के हो जाएंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि भारत में लौह युग की शुरुआत कब हुई, ये भी कभी कदार लघु उत्तर या फिर दीर्घ उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है, तो इस पर फोकस कर लीजिएगा, ठीक है। ताम्र पाषाण युग के बर्तन के प्रकार के बारे में पढ़ लीजिएगा। ताम्र पाषाण युग से जुड़े कई सारे प्रश्न आएंगे, एक नहीं आएगा, कम से कम तीन प्रश्न आएंगे ताम्र पाषाण युग से जुड़े। ताम्र पाषाण युग से संबंधित उनके बर्तन, मतलब इस युग के बर्तन के बारे में, ताम्र पाषाण युग की शुरुआत में क्या कैसे हुआ था, इसके बारे में जानकारी, तो इसके बारे में आपको पढ़ना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ठीक है।
ताम्र प्रसार, ठीक है, ताम्र पाषाण युग से जुड़ा अगला प्रश्न है कि ताम्र पाषाण युग की अर्थव्यवस्था पर लेख लिखिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ताम्र पाषाण युग से जुड़ा आप जितना पढ़ पाएँ पढ़ लीजिएगा, क्योंकि पंद्रह नंबर आपको ताम्र पाषाण युग से ही जुड़े क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आंसर इंक्लूडेड है जो कि आपके आगामी परीक्षा के लिए हेल्प होते हैं। तो ये पीडीएफ आपको हम Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, जो छात्र हमें मैसेज करेंगे तो इसमें देंगे क्वेश्चन अगर आप अच्छे तैयार करके जाते हैं तो मैं गारंटी ले लूँगा कि पचहत्तर में से आपके कम से कम चालीस से पैंतालीस नंबर कम से कम की बात कर रहा हूँ, इतने तो पक्के ही हो जाएंगे, ठीक है। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद। पेपर हो जाइएगा तो क्वेश्चन पेपर सेंड कर दीजिएगा। जय हिंद।